Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के friends online form apply process के बारे में, जो कि फ्रेंड्स यहां पर निकाली गई है बिहार राज्य के इंटर स्तरीय शिक्षण संस्थानों में इंटरमीडिएट कक्षा में विद्यार्थियों के ऑनलाइन नामांकन के लिए जो फ्रेंड्स ऑनलाइन फॉर्म जारी किए गए हैं वो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे। ये फ्रेंड्स आपका online facilitation system for student OFSS है, जिसके लिए फ्रेंड्स आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। इसके लिए फ्रेंड्स जो डिटेल्स हैं या फिर जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो सारी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। और साथ में इस जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है इसको भी आप ध्यान से पढ़ सकते हैं, आपको सारी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल ऑनलाइन पोर्टल है जहाँ पर आपको इसमें आवेदन करना है। इसके लिए फ्रेंड्स आपसे कहा गया है देखिए सबसे पहले कि आप एक आवेदन पत्र के माध्यम से विभिन्न कॉलेज तथा विद्यालयों में अधिकतम 20 विकल्प चुन सकते हैं। इसके लिए देखिए आपको जो पेमेंट है वो आपको ऑनलाइन मोड में करना है। मेल आईडी व मोबाइल नंबर आपके एक्टिव होने चाहिए क्योंकि उस पर एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस को आप रीड करेंगे, इसके बाद click here for fill your application form पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पर देखिए नेम ऑफ द बोर्ड, जहां से आपने टेंथ पास की है, और यहाँ पर आपको बोर्ड का नाम सेलेक्ट करना है। तो आप बोर्ड का नाम, जो भी आपका बोर्ड का नाम है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। एग्जाम टाइप क्या है, एनुअल है तो आप एनुअल सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जो रोल कोड है और आपका जो रोल नंबर है वो आप मेंशन करेंगे। रोल नंबर मेंशन करने के बाद आपको फ्रेंड्स आपकी जो डीओबी है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इसके बाद देखिए आपकी जो डाटा है, applicant name, father name, mother name, आपकी फोटो, आपके नंबर सारे ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाते हैं रोल नंबर डालने के बाद। अगर देखिए फ्रेंड्स बिहार के अलावा अगर आपने किसी अदर स्टेट से यहाँ से क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है, उस कंडीशन में आपको फ्रेंड्स मैनुअली सारी जानकारी को फिल करना होगा। तो मैं फ्रेंड्स अदर स्टेट से फिल करके दिखाऊंगा क्योंकि फ्रेंड्स मेरे पास डाटा नहीं है बिहार के कैंडिडेट की। तो फ्रेंड्स आपका जो प्रोसेस है वो सेम रहेगा, जैसे आप यहाँ पर बिहार बोर्ड सेलेक्ट करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स ऑटोमेटिक आपकी जो डाटा है वो यहाँ पर आ जाएगी। नहीं आती है तो आप यहाँ पर जो है मैनुअली इसे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए टोटल मार्क्स आपको यहाँ देने हैं, मार्क्स सिक्योर्ड कितने नंबर आपने गेन किए हैं वो जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए यहाँ पर है रिकॉर्ड ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो यहाँ पर जो टेंथ आपने पास किया है उसके आपके स्कूल का नाम क्या है, तो स्कूल का पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स किस डिस्ट्रिक्ट में है वो आपको देना है। आपका ईयर ऑफ लिविंग क्या है स्कूल को छोड़ने का वो आपको देना है। एड्रेस क्या है स्कूल का वो आपको देना है। ईयर ऑफ ज्वाइनिंग क्या है वो आपको यहाँ पर देना है। तो आप जिस भी विद्यालय का यहाँ पर जानकारी दे रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट दे रहे हैं, उसमें ज्वाइनिंग डेट क्या थी और लिविंग डेट क्या है वो आपको देना है।
और आपसे पूछा गया है कि आपने दसवीं की परीक्षा कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका छात्रावास में रहते हुए उत्तीर्ण की है, तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपकी पर्सनल डिटेल है। सबसे पहले जेंडर आपको सेलेक्ट करना होगा। आपकी मातृभाषा कौन सी है, तो आपको यहाँ पर मल्टीपल लैंग्वेज मिल जाती है, वो आपको सेलेक्ट करना है। नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, रिलीजन सेलेक्ट करना है आपको, और उसके बाद आपका ब्लड ग्रुप आपको पता है तो सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है जहां पर आप प्रेजेंट में रहते हैं, तो आपको यहां पर सबसे पहले स्टेट चूज करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपको सेलेक्ट करना होगा, तो डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको ब्लॉक या म्युनिसिपैलिटी यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी, तो आपका जो भी आपका यहाँ पर म्युनिसिपैलिटी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका फ्रेंड्स जो पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ फिल करेंगे, पिन कोड आप यहाँ फिल करेंगे। आपका active and valid mobile number और मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है। आपका फ्रेंड्स आधार कार्ड नंबर का जो ट्वेल्व डिजिट है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद आप इसे यहाँ से डिक्लेयर कर देंगे। नीचे फ्रेंड्स रिजर्वेशन कैटेगरी है, तो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। ईडब्ल्यूएस है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है please fill the option of the college and stream जहाँ पर आप एडमिशन लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले देखिए डिस्ट्रिक्ट नेम का ऑप्शन है, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कॉलेज नेम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके लिए देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए जो कॉलेज है उसकी जानकारी मिल जाती है, तो आप यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर देखिए डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो स्कूल या कॉलेज का कोड दे सकते हैं और उसके बाद सर्च आप यहाँ से कर सकते हैं। और आपको देखिए यहाँ के जितने भी कॉलेज या इंस्टीट्यूट हैं वो सारी लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी, कैटेगरी मिल जाएगी, आर्ट्स में, साइंस में, कॉमर्स में कितनी आपकी सीट्स हैं वो सारी जानकारी आपको यहाँ मिल जाती है, कोड्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये जानकारी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देनी होगी। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी यहाँ पर सबसे पहले प्रेफरेंस देना चाहें, अब यहाँ पर आर्ट्स और साइंस की जो है सीट्स हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स इस तरह से आपको यहाँ पर जो आपके जो कॉलेज या इंस्टीट्यूट है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपसे पूछा गया है कि आप एक से ज़्यादा के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस कर देंगे। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पर ये सेक्शन अपलोड हो जाएगा। इसके बाद ऐड टू कॉलेज पर आप जाएंगे। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए दोबारा से आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, इसके बाद कॉलेज सेलेक्ट करना है। इसमें फ्रेंड्स आपको सीट सेलेक्ट करनी है और उसके बाद फ्रेंड्स ऐड टू कॉलेज करेंगे तो ये आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स आप मान लीजिए किसी और के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आप दोबारा से स्ट्रीम को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आप ऐड थ्री कॉलेज कर देंगे। आप यहाँ पर फ्रेंड्स इस तरह से कॉलेज को एंटर कर सकते हैं और कॉलेज की जो लिस्ट है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, यहाँ से आप इसे डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद आपको आवेदन शुल्क जमा करना है, तो आप फ्रेंड्स इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, please click here to deposit the application fees, और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ही आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो ओपन होगा। तो फ्रेंड्स अभी देखिए यहाँ पर जब भी आप क्लिक कर रहे होंगे इसके बाद आपको देखिए इस तरह का एरर आ रहा होगा, your common application form is not saved. तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है, इसके साइट के सर्वर की प्रॉब्लम है, तो इसकी वजह से आपको ये एरर आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप क्लिक अभी नहीं कर पा रहे हैं तो अभी आप वेट करें, क्योंकि साइट का जो सर्वर है उसकी वजह से ये इशू आपका है, क्योंकि ये ऑप्शन तभी एक्टिवेट होगा जब आपने सारे ऑप्शंस फिल कर दिए होंगे, इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वेट करना ही होगा। आगे की प्रोसेस के लिए हम दूसरा वीडियो जल्दी ही बनाएंगे, पर अभी के लिए फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में बता देता हूँ, जैसे ही आप इसमें सबमिट करेंगे इसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, जहां पर आप डिटेल्स को चेक या कंफर्म करेंगे और उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी होगा, वो ओटीपी आपको फ्रेंड्स सबमिट करना होगा। ओटीपी यहां पर सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन होगा वो आपकी सिर्फ पेमेंट का ही होगा। तो आपकी जो फीस है वो आप किसी भी मोड में, चाहे आप ऑनलाइन जो है पेमेंट किसी भी credit card, debit card, net banking जैसे भी आप करना चाहें, अपने पेमेंट को आप वेरीफाई या कंफर्म कर सकते हैं। पेमेंट होने के बाद पेमेंट की स्लिप आपको मिल जाएगी और इसके बाद ही फ्रेंड्स आपका जो है इसमें फाइनल जो आपका फॉर्म है वो आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो ये जानकारी इसके नोटिफिकेशन में भी आपको मिल जाती है। साथ में फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर भी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। जैसे मैंने कहा कि साइट में अभी सर्वर में कोई इशू है, इसकी वजह से आपको ये एरर आ रहा है। ये एरर एक बार सही आपका हो जाएगा, इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिर्फ डाटा को कंफर्म करना है, मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आई है वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी है और उसके बाद आपके एप्लीकेशन फीस को आपको पे करना है, जो कि साढ़े तीन सौ रुपये फीस आपकी यहाँ पर रहती है। सर्वर की वजह से टेंशन ना लीजिए, अगर ओटीपी भी नहीं आ रहा है तो भी टेंशन मत लीजिए, आपको वेट करना ही है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी इसके सर्वर में इशू है, इसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। आप चाहें तो फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर डिटेल्स को चेक वेरीफाई जरूर करें, जिससे आपको आने वाली कोई भी प्रॉब्लम में कोई भी दिक्कत ना हो। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसा ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.